नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात को दो, पेट्रोल डीजलों के मूल्य में फिर से उछाल, जाने कितने बढ़े दाम। पेट्रोल और डीजल के मूल्य में बेहताशा हो रही वृद्धि से फिलहाल आम आदमी को राहत मिलने की उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है। इनकी कीमतों में लगातार वृद्धि जारी है। आज सप्ताह के पहले दिन भी पेट्रोल उत्पादों की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। आज यानी सोमवार 28 मार्च को भी पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी हुई है। आज भी राजधानी रांची में इनकी कीमतों में क्रमशः इकतीस और छत्तीस पैसे प्रति लीटर की वृद्धि हुई है। इस प्रकार सात दिनों के अंतराल में आज छठी बार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हैं। इधर पेट्रोल उत्पादों में लगातार मूल्य वृद्धि से आम आदमी हतप्रभ है, क्योंकि इसका भारी असर उसकी जेब पर पड़ने लगा है। घर का बजट प्रभावित हो रहा है। आपको बता दें कि 22 मार्च से लेकर अब तक पेट्रोल में चार रुपये सात पैसे और डीजल में चार रुपये उनतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी हो चुकी है। अगली बड़ी खबर की बात तो आज से दो दिनों तक सब कुछ बंद, बैंक डाकघर में सन्नाटा, कोल सेक्टर में हड़ताल, श्रम कानूनों में बदलाव और निजीकरण के विरोध में मजदूर संगठनों का दो दिनों का देशव्यापी हड़ताल सोमवार सुबह से ही शुरू हो गया है। इस दौरान बैंक, कल कारखाने, उद्योग धंधे, कोल माइंस, आयरन और माइंस में सन्नाटा पसरा है। अगले 48 घंटों के लिए सब कुछ बंद है। झारखंड में दो दिनों की बंदी का खास असर दिख रहा है। कोयला खदानों में कामगार पहुंचे हैं, लेकिन यहां माइनिंग और कोयले की लोडिंग नहीं हो रही है। अपनी मांगों के समर्थन में श्रमिक झंडा बैनर के साथ जो है डटे हैं। इधर बैंकों में भी हड़ताल का असर देखा जा रहा है। भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई को छोड़कर अधिकतर बैंकों में ताले लटक रहे हैं। वहीं एचईसी में सिर्फ एक दिन हड़ताल रहेगा, जबकि बीएमएस इस हड़ताल में शामिल नहीं है। भारत सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र का बड़े पैमाने पर निजीकरण करने, श्रम कानून में बदलाव के विरोध में आज से ट्रेड यूनियनों एवं कर्मचारी फेडरेशनों का दो दिन का हड़ताल आरंभ हो गया है। यूनियनों ने 28 और 29 मार्च को देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया है। हड़ताल के कारण देश प्रदेश के जो है संगठित और असंगठित क्षेत्रों में कामकाज प्रभावित हुआ है। अगली बड़ी खबर की बात तो दो ऐलान, अमरनाथ यात्रा दो वर्ष बाद 30 जून से शुरू होगी। अमरनाथ यात्रा इस बार कोविड प्रोटोकॉल के साथ 30 जून से शुरू होगी। साइन बोर्ड की बैठक में यह फैसला लिया गया है। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने ट्वीट कर बताया है कि 43 दिन तक चलने वाली यह यात्रा 30 जून से शुरू होगी और रक्षाबंधन के दिन इसका समापन होगा। महामारी के कारण पिछले दो साल सिर्फ सांकेतिक यात्रा हुई थी। सूत्रों ने बताया कि साइन बोर्ड अप्रैल से तीर्थयात्रियों के लिए ऑनलाइन पंजीकरण शुरू करेगा। रोजाना लगभग बीस हजार तीर्थयात्री आधिकारिक वेबसाइट पर पंजीकरण करा सकते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो चिरौंदी में जमीन विवाद में महिला की गोली मारकर हत्या। रांची के बरियातू थाना क्षेत्र के चिरौंदी में रविवार रात अपराधियों ने एक महिला दुलारी देवी की गोली मारकर हत्या कर दी। वह कांके थाना क्षेत्र के बोड़िया महात्मा गांधी क्लब में रहती थी।
दुलारी देवी सब्जी बेचती थी, जबकि उसके पति वासुदेव साहू राजमिस्त्री हैं। शुरुआती छानबीन में जमीन विवाद में इस घटना को अंजाम देने की बात सामने आ रही है। जानकारी के अनुसार दुलारी देवी रात करीब साढ़े आठ बजे चिरौंदी इलाके में सब्जी बेच रही थी। इसी बीच हमलावर पहुंचा और दुलारी देवी को गोली मार दी। इसके बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई। इस घटना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची बरियातू थाना पुलिस ने महिला को रिम्स भेजा, जहां जांच के बाद डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो शिक्षकों की बम्पर बहाली पर हेमंत सरकार का बड़ा निर्णय, शिक्षा मंत्री ने दी जानकारी। झारखंड में बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली की जाएगी, इसकी तैयारी चल रही है। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि अगले दो महीने में छत्तीस हजार शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। झारखंड विधानसभा का सत्र समाप्त होने के बाद मानव संसाधन मंत्री जगरनाथ महतो अपने गांव अलार्गो आए थे। उन्होंने कहा है कि झारखंड में शिक्षकों के साठ हजार पद का सृजन किया जाएगा। पहले चरण में दो महीने के भीतर छत्तीस हजार शिक्षकों की बहाली की जाएगी। अलार्गो जाने के दौरान जगन्नाथ महतो जैना मोड़ पर रुके थे। वहां संवाददाताओं से कहा है कि सरकारी स्कूलों की शैक्षणिक व्यवस्था ठीक की जाएगी। पैंतालीस दिनों के भीतर बिजली, पानी और शौचालय की व्यवस्था कराई जाएगी। इससे पहले स्कूलों में शिक्षकों की संख्या, बिजली एवं पानी की व्यवस्था का आकलन कराया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात तो मेडिकल कोर्स के बीच में फीस वृद्धि नहीं, मेडिकल की पढ़ाई कर रहे छात्रों के लिए राहत भरी खबर है। सरकार ने मेडिकल कोर्स के बीच में फीस बढ़ाने पर रोक लगाने का फैसला किया है। यानी कि जिस फीस पर छात्र ने दाखिला लिया है, कोर्स के पूरा होने तक वही फीस लागू रहेगी। अगले सत्र से सभी कॉलेजों के लिए इसे अनिवार्य कर दिया गया है। अभी तक मेडिकल कॉलेज बीच सत्र में फीस बढ़ा देते थे, जिससे छात्रों को मुश्किल होती थी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सीएपीएफ में सौ दिन की छुट्टी संभव। केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों सीएपीएफ के जवानों को साल में कम से कम सौ दिन परिवार के साथ बिताने की अनुमति देने संबंधित केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के महत्वाकांक्षी प्रस्ताव को शीघ्र लागू किया जा सकता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस सिलसिले में कई बैठकें की है। इस नीति का उद्देश्य कड़ी ड्यूटी करने वाले सीएपीएफ के करीब दस लाख जवानों एवं अधिकारियों के कामकाज से जुड़े तनाव को घटाना है। अगली बड़ी खबर की बात तो गर्मी की छुट्टी में स्कूलों में होगा ओलंपियाड प्रतियोगिता परीक्षाओं में दिलचस्पी रखने वाले सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं के लिए अच्छी खबर है। झारखंड के सरकारी स्कूलों में आने वाली गर्मी की छुट्टी में ओलंपियाड का आयोजन किया जाएगा। इसमें इन स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी भाग ले सकेंगे। पहले ओलंपियाड की परीक्षा जिला स्तर पर होगी, इसके बाद राज्य स्तरीय प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। राज्य स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में अव्वल आने वाले छात्र छात्राओं को राज्य सरकार सम्मानित करेगी। इसके लिए झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान व शिक्षण परिषद ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। अगली बड़ी खबर की बात को तो दफ्तरों के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं, घर बैठे स्मार्टफोन से जमा कर सकेंगे holding tax, water user charge और दुकानों का किराया। धनबाद के शहरवासियों को आने वाले दिनों में holding tax, water user charge और अन्य तरह के टैक्स जमा करने के लिए नगर निगम या झामाड़ा के दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने होंगे। वे घर बैठे अपने स्मार्टफोन से ऑनलाइन ये टैक्स जमा कर सकेंगे। धनबाद नगर निगम और झामाड़ा इस तरह के भुगतान के लिए खास मोबाइल ऐप लॉन्च करेंगे। दोनों जो है संस्थानों के प्रशासनों ने ऐप निर्माण के लिए टेंडर की प्रक्रिया शुरू कर दी है। निगम के आयुक्त और झामाड़ा के प्रभारी प्रबंधक जो है निदेशक सत्येंद्र कुमार ने बताया कि अगले दो से तीन महीने में ऐप तैयार हो जाएगी और शहरवासियों को उसकी सुविधा मिलने लगेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो नेतरहाट में नाशपाती के पौधों में बाहर बढ़ेगी उपज। नेतरहाट के नाशपाती बागान में इन दिनों फूल के साथ फल भी लगने शुरू हो गए हैं, जिससे इस बार नेतरहाट में नाशपाती की उपज अच्छा होने की संभावना है। गौरतलब है कि नेतरहाट स्थित नाशपाती बागान से झारखंड सरकार को प्रतिवर्ष लाखों रुपए की आमदनी होती है। पिछले वर्ष भी इस बागान की नीलामी चौवालीस लाख बीस हजार रुपए में हुई थी। छोटा नागपुर की रानी कहे जाने वाली पहाड़ी नगरी नेतरहाट की जलवायु नाशपाती के फलों के काफी उपयुक्त मानी गई है, जिसके कारण स्थानीय लोगों ने भी नाशपाती की खेती शुरू कर दी है। बताते चले कि कृषि विभाग द्वारा यहां वर्ष उन्नीस सौ बिरासी तिरासी में प्रयोग के तौर पर नाशपाती के पौधे लगाए गए थे। इसका सुखद परिणाम आने के बाद वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में नाशपाती की खेती को प्रोत्साहित करने के लिए विभाग द्वारा जो है वृहत रूप में चार सौ पचास एकड़ भूमि पर नाशपाती के पौधे लगाए गए हैं। आज ये पौधे वृक्ष बनकर फल दे रहे हैं। प्रतिवर्ष जुलाई और अगस्त महीने में प्रतिदिन जो है सौ क्विंटल से अधिक नाशपाती के फल पेड़ों से जो है तोड़े जाते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी, इस दिन तक करें अप्लाई। झारखंड की अनुसूचित जाति व जनजाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने ई कल्याण पोर्टल पर पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने एवं सत्यापन के लिए अवधि बढ़ा दी है। अब तीस मार्च तक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया जा सकेगा। झारखंड एवं राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त संस्थानों में पोस्ट मैट्रिक अध्ययनरत छात्र छात्राएं पोस्ट शैक्षणिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन ई कल्याण पोर्टल पर तीस मार्च तक अपना आवेदन कर सकेंगे। झारखंड राज्य एवं राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त बीएड कॉलेजों के शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस बाईस दो हज़ार इक्कीस में नामांकन सहित अध्ययनरत छात्र छात्राएं भी पोस्ट शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस एवं सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन ई कल्याण पोर्टल पर तीस मार्च तक कर सकेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो पति और सास ने मिलकर की हत्या, पत्नी की हत्या के मामले का 48 घंटे में खुलासा, हत्या में प्रयुक्त पिस्टल बरामद।
हजारीबाग के बड़ा बाजार थाना पुलिस ने पत्नी को गोली मारकर हत्या करने के बाद फरार हुए पति के मामले का पुलिस ने 48 घंटे के अंदर खुलासा कर दिया है। आरोपी पति राजेश कुमार सोनकर और सास को गिरफ्तार कर लिया गया है। पकड़े जाने के बाद राजेश सोनकर ने पुलिस को बताया कि उसे संदेह था कि उसकी पत्नी का संबंध किसी और से है, इसलिए उसने पत्नी की हत्या कर दी। दोनों को देर शाम जेपी कारा भेज दिया गया। आरोपी के पास से घटना में प्रयुक्त किया गया एक देसी पिस्टल, दो जिंदा गोली, दो मैगजीन, एक खाली खोखा और एक मोबाइल जब्त किया गया है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।